दोस्तों, LIC यानी कि life insurance corporation of India के बारे में कौन नहीं जानता। LIC हमारे देश के बड़े फाइनेंस कंपनीज में से एक है और इस कंपनी में ज्यादातर जो इन्वेस्टर्स हैं वो कहिए तो लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास के लोग हैं। लेकिन LIC के साथ हमारा एक ऐसा एक्सपीरियंस हुआ है जो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। और ये जो एक्सपीरियंस था वो हमारे एक उस पॉलिसी को लेकर के था जो पॉलिसी मैंने लॉकडाउन से पहले शुरू किया था 2019 के लास्ट में, और लॉकडाउन की वजह से लॉकडाउन लगने के बाद मैंने उसका पेमेंट करना बंद कर दिया था, जिसके बाद अब जो मुझे एक ऑफर दिया गया और दरअसल उस ऑफर में जो मुझे फ्रॉड दिखा, कहिए तो लोगों को किस तरह से मूर्ख बनाने का तरीका दिखा, उसी के बारे में इस वीडियो में कंप्लीट बात करने वाले हैं। तो देखिए, ये बात है लास्ट वीक की कि LIC का वो एजेंट जिसने हमारा पॉलिसी शुरू करवाया था उसने मुझे लास्ट वीक कॉल किया। कॉल करके मुझे एक बेहतरीन ऑफर बताया कि सर आपके लिए एक बेहतरीन ऑफर LIC दे रही है और वो है लोन कम रिवाइवल ऑफर। और ये ऑफर आपके अलावा कुछ और चुनिंदा लोगों को दिया गया है, यानी कि लाखों कस्टमर्स में से आप और आपके अलावा कुछ ही चुनिंदा लोग हैं जिन्हें ये ऑफर दिया जा रहा है। मैंने डिटेल में पूछा तो मुझे पता चला कि मुझे तीस हजार रुपए का लोन LIC देगी और उससे हम अपना वो LIC स्टार्ट कर सकते हैं, वो प्लान स्टार्ट कर सकते हैं जो मैंने पिछले तीन सालों से बंद करके रखा हुआ था, यानी कि जिसमें जमा नहीं किया था। मुझे सुनकर के अच्छा लगा कि भाई चलिए अच्छी बात है, LIC हमें पैसे देगी, हम उसकी भरपाई कर देंगे और थोड़ा सा LIC बढ़ा करके पैसे इंटरेस्ट के रूप में ले लेगी, तो चलो हमारा भी काम हो जाएगा, LIC का भी काम हो जाएगा। तो उस LIC एजेंट ने मुझे LIC ब्रांच में बुलाया, तो मैं LIC ब्रांच में विजिट कर गया। ठीक है, वहां जाने के बाद मुझे कुछ पेपर्स वहां पे दिए गए। सबसे पहला पेपर ये मुझे मिला, ये है लोन का, जिसमें लोन का डिटेल लिखा हुआ है कि आप तीस हजार रुपये लोन के लिए एलिजिबल हैं, आपके पॉलिसी पर LIC तीस हजार रुपये लोन देने को तैयार है। पूरा डिटेल लेखा जोखा इसमें मेंशन है। ठीक है, तो ये तो मैंने लोन अमाउंट वगैरह देख लिया, मुझे लगा चलो जी अच्छी बात है, अब इसको प्रोसेस करवाते हैं। अब इसको प्रोसेस करवाने के लिए मैं दूसरे डेस्क पे गया तो वहां पे मुझे ये फॉर्म मिला, ये है लोन लेने का फॉर्म। आप देख सकते हैं लिखा हुआ है यहां पे कि 1669 के पूर्व जारी की गई पॉलिसियों पर प्रथम ऋण हेतु आवेदन पत्र, यानी कि लोन लेने के लिए एप्लीकेशन लेटर ये मुझे दिया कि इसको आप फॉर्म फिलअप कीजिए, साइन कीजिए और इसके साथ कैंसिल्ड चेक, आधार कार्ड और जो आपका पॉलिसी का बॉन्ड है वो सारा कुछ जमा कीजिए। ठीक है, लेकिन वहां पे हुआ ये कि जो चेकबुक का कॉपी था वो एक्चुअली मेरे पास साथ में नहीं था। अब मैंने कहा कि ऐसा है मैम कि मैं चेकबुक का कॉपी मैं एक दो दिन में जमा कर दूंगा, फिलहाल आप ये सारे डॉक्यूमेंट्स ले लीजिए और आप इसको प्रोसेस कीजिए। उन्होंने कहा कि बिना चेकबुक के हो ही नहीं सकता।
अब ये कहिए हमारा गुड लक था या जो कह लीजिए, यही चेकबुक का कॉपी ना होना कहिए कि इस फ्रॉड से मुझे बचाने का काम किया, क्योंकि ये चीजें मैं वहां पे जमा करने वाला था, फिल will करके साइन करके मैंने यहां तक कह दिया कि मैं चेकबुक का कॉपी एक दो दिन में जमा कर दूंगा, वो नहीं मानी। मैं आ गया घर, मैंने कहा दो तीन दिन बाद मैं फिर से वापस आ जाऊंगा। मैं घर आने के बाद इन सारे पेपर्स को वन बाय वन मैंने पॉइंट टू पॉइंट पढ़ना शुरू किया। ठीक है, मैंने सोचा देखते हैं क्या क्या पॉइंट्स है भाई, वहां तो वक्त मिला नहीं, अब हम घर पे पढ़ लेते हैं इत्मीनान से। जैसे ही मैंने ये लोन एप्लीकेशन फॉर्म पढ़ा तो लोन एप्लीकेशन फॉर्म में सबसे ऊपर में लिखा हुआ है, रुपया ऋण के रूप में प्रदान करने की कृपया करें, हम ऋण राशि पर 10.5% प्रतिवर्ष छमाही की दर से चक्रवृद्धि ब्याज देना स्वीकार करती हूं या करता हूं। यानी कि साढ़े दस प्रतिशत का चक्रवृद्धि ब्याज कहिए तो कंपाउंड इंटरेस्ट इस तीस हजार लोन अमाउंट जो LIC मुझे देती उस पर लेगी LIC. ठीक है, और ये ड्यूरेशन क्या होगा, चूंकि हमारा पॉलिसी 2034 में कंप्लीट होना था, 2033 तक मुझे लास्ट जमा करता करना था, तो मतलब कहिए तो 10 सालों तक के लिए जो मुझे तीस हजार रुपए का लोन मिलता उस लोन पर साढ़े दस प्रतिशत का चक्रवृद्धि ब्याज यानी कि कंपाउंड इंटरेस्ट LIC लगाती, जैसा कि यहां पे लाइन में साफ-साफ लिखा हुआ है। और इसे पढ़ने के बाद मुझे यहां पे साइन करना था। अब होता यह है ना कि भाई ज्यादातर लोग हमारे देश में पेपर्स को पढ़ते बड़ा कम है और साइन बड़ा तेजी से करते हैं। ठीक है, और ऐसे लोगों की संख्या कहिए तो जो बिना पढ़े साइन करते हैं, कह लीजिए 90% है कि बिना पढ़े बिना जानकारी क्या-क्या पॉइंट लिखे हुए हैं ये लिए साइन कर देते हैं। और यही चीज मैं भी करने वाला था, जो कि मैं कर देता तो मैं फंस जाता। अब एक और चीज मैं आपको बड़े मजे की बात बताता हूं, आपको लग रहा होगा कि भाई ये कौन सी बड़ी बात है, साढ़े दस प्रतिशत का कंपाउंड इंटरेस्ट ही तो लग रहा है 10 सालों तक। लेकिन ये साढ़े दस प्रतिशत जो इंटरेस्ट है इसका कैलकुलेशन मैंने अपने ऑफिस के फाइनेंस डिपार्टमेंट में जाकर के करवाया कि तीस हजार रुपये का अमाउंट जो लोन मिलेगा उस पर साढ़े दस प्रतिशत का कंपाउंड इंटरेस्ट 10 सालों तक के लिए कितना अमाउंट बनेगा टोटल। और मुझे जो अमाउंट कैलकुलेट करके बताया गया वो चौरासी हजार पांच सौ रुपये के आसपास में टोटल मुझसे रिकवर किया जाता तीस हजार रुपये लोन के अगेंस्ट में। तो तीस हजार रुपये हमें आज लोन मिलते हैं और आज से दस साल बाद मुझसे चौवन हजार रुपया एक्स्ट्रा इंटरेस्ट के रूप में वसूला जाता है, यानी कि टोटल चौरासी हजार पांच सौ कुछ रुपये मुझसे वसूले जाते हैं। और ये जो टोटल अमाउंट है ना, ये टोटल अमाउंट हमारे मैच्योर्ड पॉलिसी में से काट लिया जाता और काट करके जो पैसा बचता वो हमें थमा दिया जाता। बताइए कि दो सवा दो लाख का पॉलिसी चौरासी पचासी हजार रुपया ये तीस हजार रुपये लोन देकर के बाद में काट लेंगे, बचेगा क्या? बाबा जी का ठुल्लू।
ये चीजें बड़े कम लोगों को पता होता है और लोगों को लगता है जो शुरुआती बातें बताई जाती है कि आपको इतना लोन मिल जाएगा और बड़ा आसानी से आपका पॉलिसी स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आप ये सारी डिटेल को देखें, समझे, कैलकुलेशन को समझे, तो आपको समझ में आएगा कि ये कोई फायदे का सौदा तो नहीं है, बिल्कुल बड़ा घाटा होने वाला है। और ये घाटा से मैं बच गया और ये वीडियो बनाने का मकसद भी मेरा यही है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इन सारी चीजों से अवेयर करूं ताकि लोग जो पॉलिसी रिवाइवल करवाना चाह रहे हैं LIC का, वो भी लोन लेकर के वो ये गलती ना करे, क्योंकि ये गलती बड़ा महंगा पड़ने वाला है, बड़ा भारी पड़ने वाला है। तो इस तरह का LIC का स्कीम है जो कि Loan cum Revival के नाम से स्कीम लोगों को दिया जाता है। हो सकता है आप भी LIC चलाते होंगे और हो सकता है कि आप में से कई लोगों को भी इस स्कीम को लेकर के ऑफर किया गया होगा। तो इस स्कीम की सच्चाई दरअसल ये है। तो मैंने इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ वो सारी बातें रखी हैं जो मैंने इस लेटर में पढ़ा और इस लेटर के आधार पर जो कैलकुलेशन किया, कैलकुलेशन करने के बाद जो इंफॉर्मेशन निकल करके आया, वह इंफॉर्मेशन जो मैंने आपको बताया कि तीस हजार रुपए का लोन अमाउंट LIC हमें देती और उसके बदले एट द एंड दस साल बाद पचासी हजार रुपए के आसपास में अमाउंट मुझसे रिकवर करती। ये मुझे तो ठीक नहीं लगा, हमारे हिसाब से ये बड़ा घाटे का सौदा है। हो सकता है आप में से कुछ लोगों को ठीक लगे, आप लोगों को जैसा बेहतर लगे आप कीजिए। हमारा काम था इंफॉर्मेशन पास करना, जो कि मैंने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी। तो चलिए आज तक के लिए इतना ही। इससे रिलेटेड अगर कोई सवाल हो, क्वेरी हो, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। फिर मुलाकात होती है किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, बाय बाय।